तो हाई फैंट्स मेरे नाम अमन आप दीखरों मेरा चैनल बिजनिस के क्यों तो आज एक ऐसा बिजनिस आइडिया लेके आया हूँ जो मात्र एक हजार रुपा में सुरू होगा और डेली के लगबग दो से तीने जार रुपा तक कमा के देगा तो आई वीडियो को सुरू कर कि लेका च्छा लेक päर फिंद'S खसके लोगे विजनिस के लेका है कि बहुत कम करते हैं। इस में לס़ पर लेकिन यहादा हूँ जाधा हूथ हूता है। ठीक है मेरे राइट हैंड मार रहा हो इस टाइप का हैड़ वे सिलेंटर होता है दूसरी बात उसके लिए साथ साथ लेना पड़ेगा आपके लिए बलून का पैकेट जो लगबग 50 रुपय का होगा उसमें लगबग 100-100 बारे होंगा तो पहली बार जो सिलेंटर आप इंडिया मार्ट से खरीदेंगे उसमें तो आप पहली बार विजिस कर सकते हैं ठीक है उसके बार आपको क्या करना पड़ेगा इंडिया में बहुत सारे लोग दोबारा से सिलेंटर को आडर नहीं करते हैं वो खुद रिफिल कर लेते हैं उसके लिए रिफिल करने के लिए क्या करना पड़ता है पहले आप वीडियो देखो उसके बाद मैं आपको बताता हूँ तो आप लोगों ने बीडियो देख लिए कि बीडियो में जब दोबादा सा रिफिल सिलिंडर को करना पड़ेगा तो उसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा एक उसमें पानी की दुरुवत पड़ेगी ऐल्मोनियों फाइल की और कास्टिक सोडा की जो कास्टिक सोडा आपके लिए किसी भी पर्चुनी की दुकान पर मिल जाएगा लगभग 100-500 रुपाय किलो मिलेगा ठीक है और सिलिंडर में कोई कास्टिक सोडा ज्यादा नहीं कितने में तो लगभग जो कॉस्ट आईगी उसमें बनने में यह गुबारा पूरा रेडियों ने कॉस्ट आईगी लगभग 75 पैसे से 80 पैसे के अरण ठीक है अब वो बिके का कितने में वो लगभग 10-12 रुपा में बेका आपका ठीक है वो आपकी मार्केट के उपर है लगा लिए आपने 200-300 गुबारे पर डेके बेक हैं तो लगभग 2-300 रुपा आप लगभग डेली के कमाते हो ठीक है बिजनेस आइडिया बहुत जादा बढ़ी है लेकिन बहुत जादा कम बिजनेस आइडिया करते है लोग तो इस वह से लोगों को लगता है कि इसमें प् अब बिजनेस इस्टाइड करने में आपको कोई भी तिक करते है तो आप मेरों कमेंट कर सकते हो नीचे इस्टागरम के आइडिया हो रही हुई आप में मैसेज कर सकते हो थैंक्स पर बाचिंग